अरुन्दती आगे जाते दिखेगी और यह उसका astronomy simulation है Meridian line है, अरुन्दती थोड़ी से ज्यादा फर्क नहीं है लेकिन अरुन्दती अलड़ी cross कर चुकी है Meridian दिखता है जो लगनती के लोगों को और वसिष्टो को अभी भी cross करना है वसिष्टो राइट में, remember motion is anticlockwise यह हमने जो अभी दिखाए मैंने आपको इसको बोलते है प्रत्यक्षा objective testing जो मैंनी किया वो आप भी कर सकना चाहिए आपको भी यही result किलना चाहिए objective testing तो इसका क्या अभिचलो ठीके बोसरा हमने दिखाया उसको इनों पर उसका करना क्या है deductive reasoning आप अपलाए करो तो इससे यह सिद्ध होता है based on this one reference कि महागारत युद्ध जो हुआ वो कभी तो 4500 साल के पहले हुआ 4500 BC है 6500 यह पहले कभी तो हुआ और 11009 BC के बाद में हुआ तो कोई भी दुसरा researcher आ जाए और आपको बताए कि चलो युद्ध जो हुआ मुझे लगता है 3000 BC में हुआ तो आप उसको क्या कुछ होगे 3000 BC में कोई क्लेम कर रहा है तो आप उसको इस simple question पुछना चाहे तो इसको हम astronomy poison pill बोलते है तो इससे हमें एक रेफरेंस से पता चलता है कि चार अज़ाद पाद लास्ट 6500 युद्ध में महावार को अर्युद्ध नहीं हुआ इसकी ब्यूटी क्या है अभी तक जब महावारत पड़ते है तो हम बते हैं चलो किसी ने लिखा होगा क्या लिखा होगा सचय या जूट पता नहीं वज्ञानीक धंग से हम ये सिद्ध कर सकते है कि जो उन्होंने बोला था बहुत लोगों को ये अभी तक लग रहा था और वो 6500 के पेले हो गया है मैं रामायन का उदारन आपको दुसरा देता हूँ ये तोड़ा सिंपल है तोड़ा आपको जड़ा हेवी लगा होगा तो वोड़ा सा सिंपल है राम जी का आयू क्या थी जब वो वनवास को निकले अब ये भी हमारे समस्कृति की विशेष्टा है आप वालमी की रामायन पढ़ोगे तो आपको वालमी की रामायन में ही आज का जो राम वालमी की रामायन है उसमें आपको दो तरह के संदर्वा मिलते है टू सेट्स आइकॉल एक संदर्वय के अनुसार ऐसा लगता है जो बोला गया है कि राम की आयूथी 17 साथ की जब वो वनवास निकले और दूसरा सेट है उससे निकलता है कि राम की आयूथी 25 साथ की 25 तो आपकर जी सुच रोगे चलो वही राम का आयूथ का लेके क्या करना उसका बोल सारा ऐस्ट्रोनमी से सम्मझ जए बिकास जस जिस दिन वो वनवास के लिए जा रहे थे उस दिन में ऐस्ट्रोनमी बोल सारे डिस्क्रिप्शन से उस दिन प्लैनेट की स्तिति क्या थी और वो कोई भी जब दावा करता है तो वो 17 और 25 किया तो जो 17 में होगा वो हल्यकुल लाइकिन सब्सक्राव कभब गनाट और अंटॉर्ट इसले निह थिंसरा इसले कि त Kerry अच्छले हुद हैं कुछ दृ विधर वह जुब आनका जो बादश में हैं जनके नहीं है इसा इसा कहा जाता है अमेरिका में तो कहा है जाता है कि लेडिस का एश 39 के बाद आके बढ़ता ही नहीं 19, 29, 39 इसके बाद कुछ निंगर नहीं यह तोड़ा सा यह हुआ रहे राम का 25 साल का ऐसा दूसरा सेट है तो हम इसमें से पैसा सिलेक्ट करें पैसा सिलेक्ट करें। तो अक्के में दिखाता हूं, quickly जाँगा हमाँ तो अनुमान ये में आपको अनुमान दे रहा हो पर देए और वो कैसा में उधर पहुंचा वो आपको बताऊंगा तो यह जो दोनों वालमी के रामाण में डिस्क्राइब किये हुए हैं उसमें से आप additional references, evidence को देखोगे तो आपको यह सिल्दल कर सकते हैं कि राम की जो आयू थी वो 17-18 साल की थी जब वो बनवास को निकले और 25 की नहीं थी अभी देखते हैं क्यों तो पहला सेक्ट का जो evidence है उसमें ये लिखाए दोनों दो references हैं उसमें बुलाएं मैं पढ़ूंगा नहीं दश्रसाप तच वर्षानी तवे जात्रस से राग होगा जब राम निकले बनवास के लिए तो उनकी आयू 17 साल की थी दुसरा एक गोरेशियो करके another text edition है रामायन का उन्होंने identify कि अवा इंडिया से उसमें वो 18 साल को ले तो 17-18 साल की थी इससे ज़्यादा दुसरी दुसरा जो state of evidence है वो भी वार्मी के रामायन में है उसमें लिखा है यह सिता बताती है उसमें कि राम के आयू 25 साल की थी और मेरी आयू 18 साल की थी जब हम अद्वास को निकले यह आश्रम में वो एक सेज को बोढ़ रही है और दुसरे जगह वही फिर repeat किया गया हुआ है दुसरे कांड में कि राम के आयू 25 मेरी आयू 18 ऐसे सिता बोल रही है और यह और भी बोलते है कि हम दोनों युद्वा क्या बोलते हैं शादी के बाद 12 साल आयूद्या में रहे और उसके बाद अधवास में गया इसका मतलब उनका जब शादी हुआ तो उनका आयू क्या थी 13 और 6 बराबर 13 और 6 उसका उसका conclusion होता है इसके अगेंस नाउ मैं आपको evidence दिखाता हूँ जिसके कारण यह हम दोनों में से most likely possibility क्या है कि हम कैसा find out कर सकते ही तो एक reference यह है जब सिता को पुच्छा जाता है कि अच्छा ते अपकी शादी का हुई तो सिता बलती है पती सयोग के सुलभम वयो दृष्टा तुमे पिता वेन माई फादर असको लगा कि पती के साल सयोग होने के लिए मेरी आयू अप्रोप्रेट है तब उसको चिंता हो गई और वो ग्रोव डूड़ने लगा यह जब हमने रेफरेंस के लिए तो इसका मतलब क्या है सीता चो साल की नहीं हो सकती इट विल बी नाट कंसिडर अट पती सयोग के सुलभम वह एज नहीं हो सकता अगिता मैं समय जो छोड़ा से शोड़ा अगिता में समझ ले तो भी नहीं हो सकता चेव तो डेफिनेटली नहीं हो सकता रे मिरे मुधिता असर वा वर्ट भी साइसा रहीं अचीक है पुराने जमाने में हमें पता है कि एक तम यंग होते है शादी होती थी लेकिन वह जब तक बड़े नहीं होते तब तक वह अदा बढ़ते थे लेकिन रामायाट में यह रेफरेंस है कि असुन अस वह आ गए अयोध्या में तो इस कपल स्टाटेड एंजॉइंग इन देर प्राइवेट कोर्टर्स यह रामायाट का रेफरेंस मिता है किसरा रेफरेंस हमेह समिता है जब विश्वामित्र दाशरत के पास राम को मांगने आये बाध में उसके ठाटीका कउभण किया और बाध में शादी हुМ उसमें जब विश्वामित्र माग रहे तो दाशरत को गोथ डर लगा कि इतना मेरा चोड़ा लड़का को कैसा देगी तब बोलते हुए दश्रत विश्वामेंत्र को बोल रहे उन शोड़श वर्षों में रामो राज्य वरुचुन मेरा बेटा अभी तो जस्स्टेन हो चुका है उसके बाद शाती हुई चलो वो सिक्स्टेन समझ लो तो डेफिन है उसके अगेंस जब अरण्यकान में रेफरेंस है सवत सरस्चाश्य दिन्दा रागवस्य निवेशन है मेरा शाध्योंने के बाद for one year we lived in ayodhya and then we went to one was तो वारा सथ नहीं है तो चोटे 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 इसमें तो कुछ mathematics नहीं उसमें कुछ नहीं simple हम तरक शास्त्र लाजिक इससे हम जाके भी कोई conflict है कोई problem है उसको हम समाधान कर सकते हैं और quickly तीसरा और मैं रूप जाओ लगा है यह जो हमें दिख रहे है न वो स्रिवर्स सरस अब हमें आपको कितने में से लोगों को पता है कि रिवर्स सरस्वती इस रियालिटी नो रिवर्स सरस्वती है हमने हमने फाइंड आट किया है अभी तो प्लो नहीं होती लेकिन उसका बहुत बड़ा पहली वो चैनल जो पाथ बोते है उराना पाथ वो अभी सबको मिलाए कितना लोगों को पता है, वेरी गुड़, इन फैक क्या वो पता है, बिकास वो पाथ हुआ है जो डिवर्स सरस्वती इह और जाते है उनको नाइट मेर्स उते है इन देगे नाइटमेर्स दुरिन देड़े दाइट दिन में भी ओको नाइटमेर्स लाते है रिवर्सर सुथी इतना पावर्फुल एविडेंस है तो यह मैं एक लास्ट यह पार्थिसरा सेशन है लास्ट पॉइंट एविडेंस में दिखाना चाहता हूं कि वह महावारत को भी ठीक करता है रामाएंट के साथ भी मैच होता है 6 million BC रामाएंट का 13 million BC के साथ मैच होता है और यह भी दिखाता है कि रुगवेद तो रुगवेद का जो कोई sections है उससे पहले के थे more than 14-15 thousand years ago रुगवेद के कोई पार्ट से सरस्वतिका एड़ेंस यह आपको पिक्चर द दिख रहा है वो रिवर सतलज और शुतुद्री उसका फुरान अना उसका actual पाथ है वो पंजाब में जाता है यह पाकिस्तन में फ्लोग के आगे चला जाता है दूसरे साइड में यह जो इदर दिख रही है वो नदी यमुना है यमुना का अभी का पाथ है और यह याद र पाथ है वो 10-12 किलोमेटर से इतनी बड़ी जो बीच में का जो पात है यह पूरा साइंटिस ने हजारो स्टीज के बाद किया हुआ है 40 प्लस स्टीज वो है रिवर सरस्वती का पेलियो चैनल पेलियो चैनल में उदर चैनल था अभी उदर पानी नहीं है बट आप साइंट विध्यान के अजड़वत तरह से वा बूल सकते हैं नहीं इसका क्या सम्द्वरा माँड माँद माँद से रहा है कर्या दिया ताइम 12000 B.C. और माहा बाद का 6000 B.C. अप्रोंदी का यह देखेंगे कि माहा बाद इतर था, रामायन इतर था, माहा बारत और रामायन में स्वथी के बारे में क्या काहा है अभी मैं अस्ट्रोनमी से दूर जागा है तो अस्ट्रोनमी से मैंने वह डेट निकाला 5561 जोल था बसे नहीं नौ इसको बनते हैं multi-disciplinary evidence the verification using multi-disciplinary evidence और कोई दुसरा science का इविद्ञान का evidence लाके क्या हम यह सिंदर कर सकते कि इसमें यह match हो रहा है सब jigsaw puzzle जेसा दोनों पार्स आके मिलना चाहिए नहीं आप महाभारत में पड़ो गए तो देरा जाग एक सव बीस से जादा सरस्वती के बारे में references आते हैं उसमें क्या क्या हमें बताते हैं तो यह बताते हैं महाभारत की महाभारत के टाइम में तो पके में में सण में नीचे गई ते इसम रहे न कि सम्पोर नगरे एक नरुमारे में अगए लिकिन ऐए तो रहत हैं रहा को पे सरस्वती संपूर नहीं पुरा दश्ट रही birthday ओंग है और कोई जगा सरस्वती नदी से बाहर आ रहे थी फ्लक्स में बुलता है, English means in a flux, in a complex state ये 6 millennium BC में था, 6 millennium BC इसलिए कि मैं बुल रहा हूं महावारा 6 millennium में हुआ based on astronomy evidence रामायन में क्या बोला जाता सरस्वती के बारे में? अगें रामायन में ये बोला जाता सरस्वती के बारे में ज़्यादा बोला नहीं है लेकिन ये बोला है कि जो यमुना नदी है वो रामायन टाइम में ही ओड़ी गंगा को मिल चुकी है इसका मतलब 12,000 BC के पहले ही यमुना नदी गंगा को मिलनी चाहिए हमारे पास एविडेंस है और दूसरा जो रामायन में डिस्क्रिप्शन है नदी शुदुत्री का जरूर धान देना कि उसका में संबंद लिखाऊंगा तो 12,000 BC में यह रामायन है तो उसमें लिखा है कि जो नदी शुदुत्री है बड़ा उसका पात्र है और वो इतनम शार पश्चिम में मुड़ चुकी है और पश्चिम में बहर रही है इसा आपको रामायन में डिस्क्रिप्शन मिलेगा यह क्यों मत्वपुर्ण है आप जियोलोजिकल एविडेंस में पीछे जाओगे तो आपको यह पता चलेगा कि रिवर सरस्वती इतना बड़ा अंबीत में नदीत में देवीत में सरस्वती यह रुबेत का वाक्य है जो क्योंकि उसमें संद्लुगा भी पानी जा रहाता संद्वसी बाड़ा अभाधिये बागे पहले होना चाहिए, यमुना भी दूर जाना चाहिए और सब्दश भी दूर जाने चाहिए लेट सी इपी फाइंड एविदेंस पूरें तो पहले हम यमुना के लिए देखते हैं आप रुवेत की दिस्क्रिप्शन देखो गए जो सबसे जो ओल्डेस सेक्शन से रुवेत के जो नदीत में अमवेत में जो बड़े बड़े डिस्क्रिप्शन है कि ग्रांड रिवर जो मांटन से चली और पूरा ओल्डवे समुद्रों को जाके मिली गिरिभ्या आ समुद्रा यह जो उसका वर्णन है यह ओल्डेस्ट रुवेदा के सेक्शन में आता है आपने श्रिकान तलगेरी जी नाम सुनाएं कोई लोग नहीं सुनाओगा श्रिकान तलगेरी उनका आप जरूर पढ़िए गार रुवेदा दी अनालेस तो उनके अनुसार उनने दिया आए वेरी वंडरफुल बुक 637 वो सबसे ओल्डेस्ट मंदल है उसके बाद 42 उसके बाद 589 और उसके बाद बहुत सारा लंबा के आप और उसके बाद मंदल 10 और जो सुकत जो 1st मंदल के है वो सब जग़ जाते है तो आप जो सरसुती का जो बड़ा description सुनता है वो oldest रुवेद का मंदल में है और लास्ट में जब 10th मंदल में आप आजाओगे तो आपको क्या मिलता है नदी सुकत है उसमें 10.75 उसमें सरसुती बड़ी नदी नहीं है अभी सरसुती नदी तो है लेकिन सिंदू नदी को ब सुषवधित पेपर पब्लिश किया यह मैं इसलिए उनका नाम लिता हूँ यह बनुराओ कि वह जो खलिफ्ट है ना उनको मैं कभी मिला नहीं उनको उनको रामायान महावारत रुबे से कुछ लेना देना नहीं है नहीं नहीं है नहीं है वो क्यों पढ़ते है विकाज उन सुषवधित किया उसमें से मैं क्विकल आपको कंक्लूजन बताता हूं उससे हुंका कंक्लूजन यह आया कि यमुना जो नदी है वो सर्वस्वति से सेपरेट हुई पच्चास हजार साल पेने 50 थाउजन बीस और शायद कभी-कभी वो बहुत सारे चोटे प्रवाह आते है उसके उन्हें बोला कि चोटा मुठा को भी आता होगा तो भी 9000 बीसी के बार में विल्कुल नहीं यमुना तो सेपरेट होगा तो यह हमारा डिस्क्रिप्शन मैच होता है रामायन के साथ कि रामायन के टाइम बारा आजान में ही यमुना गंगा को मिद रही थी यह जो सेक अधिया है उदर उन्हेंने कोर्स ड्रॉ किया है अर्फ में जाके स्ट्रेट नीचे जाएंगे और 40 50 60 मीटर्स का मटेरियल लाएंगे विदाउट इस्टरबिंगे और उसमें जोलोजी का विद्यान यूज करके वो बोल सकते हैं कि इधर नदी बहती थी इधर कुछ नहीं इधर ड्राइथा इसा मता सकते हैं